बॉलिवुड हो या फिर टेलिविशन सारे ऐसे स्टार्स हैं जिन्होंने परदे पर कुछ ऐसे किरदार निभाई जो मानो लोगों की जहन में हमेशा के लिए अमल हो गए फिर चाहे नितिश भारदवाज द्वारा निभाया गया कृष्णा का किरदार हो या फिर रामायन में निभाया गया दिपिका का सीता का रोल तो चलिए आज अपनी इस रिपोर्ट में हम आपको रामायन के उन्ही स्टार्स के बारे में बताते हैं जो राजनीती में आई सांसत बने और अब गुमनामी की जिंदगी जी रही है सबसे पहले बात करते हैं अर्विन त्रवेदी की अर्विन त्रवेदी ने रामानंत सागर की नामायन में रावन का रोल किया था इस रोल में उन्हें सफलता भी मिली आपको बता दें कि बहुत कम लोग ये जानते होंगे कि अर्विन ने भी राजनीती में अपना लकास माया लेकिन अब वो कहां और क्या कर रहे हैं इस बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं अर्विन की तरह दिपिका चिखालिया भी राजनीती में उत्री थी दिपिका वहीं है जिन्होंने रामानंत सागर की रामायन में सीता का के दार ने भाया इस किरदार से दिपिका को खूब शोहरत मिली आपको बता दें कि दिपिका ने भाजपा की टिकेट पर 1991 में गुजरात के बडोधा से सांसत बनी टेलिविजन के अलावा दिपिका ने बॉलिवुन में भी अपनाला का अजमाया और नमबर 3 नितिश भारतवाज अब बात करते हैं नितिश भारतवाज की नितिश ने बी आर चूपरा की महाभारत में खृष्णा का किरदार निभाया टीवी पर नितिश को इस रोल में बहुत पसंद किया गया इसके बार नितिश ने राज़ीती में एंट्री ली और 1996 में वो सांसत भी बने लेकिन 1999 में लोग सवा चुनाव हो हार गए